तो नमस्कार दोस्तों, क्या हाल चाल है आप सभी के। आशा करता हूँ आप सभी बहुत बढ़िया होंगे। तो इस वीडियो में देखेंगे वो कौन से छह फैक्टर हैं जो बहुत ज़रूरी हैं अगर आपको Canada आना है as a skilled worker express entry program के थ्रू। और इस वीडियो में हम कैलकुलेट करेंगे आपके पॉइंट्स भी, तो आपको मेरे साथ अपने अपने पॉइंट्स कैलकुलेट भी करने हैं। इन छः सिलेक्शन फैक्टर्स के अलग अलग पॉइंट्स हैं, तो वो आपको कैलकुलेट करने हैं वन बाय वन। और अगर आपके हंड्रेड में से सिक्सटी सेवन पॉइंट्स आ जाते हैं तो आप क्वालिफाई कर जाएंगे फेडरल स्किल्ड वर्कर प्रोग्राम के लिए। और ये सी आर एस से डिफरेंट है, जो कॉम्प्रिहेंसिव रैंकिंग सिस्टम होता है Canada का। तो सिक्स सिलेक्शन फैक्टर्स बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगर आप फेडरल स्किल्ड वर्कर प्रोग्राम में अप्लाई कर रहे हैं एक्सप्रेस एंट्री के थ्रू, तो आपको हंड्रेड में से सिक्सटी सेवन पॉइंट्स लाने ही है। और बिफोर आप किसी कंसल्टेंट के पास जाएं और अपने पैसे खर्च करें, तो आपको अपने पॉइंट्स घर पे बैठ के आप कैलकुलेट कर सकते हैं। और ये एक मेन मोटिव भी है इस वीडियो को बनाने का। तो एक मोटिव भी है इस वीडियो को बनाने का कि आपके पैसे बचे, टाइम बचे और आपको कंसल्टेंट के पास नहीं जाना पड़े जिसके वो काफ़ी हैवी अमाउंट चार्ज करते हैं। और ये फर्स्ट स्टेप है अगर आपको Canada आना है as a skilled worker. Skilled worker में डिफरेंट डिफरेंट कैटेगरीज आ जाती हैं, डिफरेंट डिफरेंट नॉक कोड्स हैं, engineer, I T professional, doctors. तो वो उसकी बात हम करेंगे कभी किसी और वीडियो में। अभी आपको सिर्फ क्या करना है, मेरे साथ अपने पॉइंट्स कैलकुलेट करने हैं, आपको सिक्सटी सेवन पॉइंट स्कोर करने हैं हंड्रेड में से, तभी आप जाके फेडरल स्किल्ड वर्कर प्रोग्राम के लिए क्वालिफाई करेंगे। और ये फर्स्ट स्टेप है, आपको अभी कुछ डॉक्यूमेंट्स नहीं चाहिए फ़िलहाल, और अगर कहीं पे चाहिए होंगे तो एज्यूम कर लेंगे कि भाई मिनिमम इतना तो लाना ही है। तो मेरे साथ अपना कैलकुलेटर खोल लीजिए, और मैंने भी कैलकुलेटर निकाल लिया है यहाँ पे, और मैं यूज़ करने जा रहा हूँ सिंपल सा मैकबुक का कैलकुलेटर। तो आगे बढ़ने से पहले बस ये कहना चाहता हूँ, अगर आपने अभी तक ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो Canada के व्लॉग्स आते रहेंगे। तो सबसे पहले चलते हैं, ये Canada गवर्नमेंट की ऑफिशियल वेबसाइट है और सिक्स सिलेक्शन फैक्टर्स की इन्होंने सारी जानकारी यहाँ पे दी है। तभी मैं बता रहा था कि आपको कंसल्टेंट के पास जाने की कोई ज़रूरत नहीं है, घर बैठ के आप अपने पॉइंट्स कैलकुलेट कर सकते हैं। और एक बार फिर कहना चाहूँगा, ये points C R S point से बिल्कुल अलग है। This is the first step to begin your Canadian journey. तो चलते हैं आप आगे। तो ये वो सिक्स फैक्टर्स हैं। तो पहला फैक्टर है लैंग्वेज स्किल पॉइंट, कि आप इंग्लिश बोल पाते हैं, लिख पाते हैं, सुन पाते हैं, समझ पाते हैं कि नहीं। और इसमें सेकेंडरी लैंग्वेज भी आ जाती है, वो नीचे चल के बात करेंगे। और फिर सेकंड पॉइंट है एडुकेशन। एजुकेशन पॉइंट्स आपकी क्या आपने एजुकेशन ली है बैक होम आपकी कंट्री में, इंडिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश या किसी भी कोने से आप हैं।
तो वो इसमें देखेंगे। फिर आता है आपका वर्क एक्सपीरियंस पॉइंट्स। तो इसमें आपके पॉइंट्स आते हैं कि आपने कितने साल का आपको एक्सपीरियंस है और अपने पार्ट टाइम कौन सा काम किया है, तो सब इसमें बस एक्सपीरियंस के पॉइंट्स मिलते हैं आपको बेसिकली। तो फिर आता है एज पॉइंट्स। इसमें आपकी उम्र के पॉइंट मिलते हैं। अगर आपकी एज स्पेसिफिक कैटेगरी में है तो वो नीचे चल के देखेंगे तो उसमें आपको कितने पॉइंट मिलेंगे। फोर्टी है तो कितने, थर्टी फाइव है, एटीन है, ट्वेंटी फाइव है, तो उसके पॉइंट्स मिलते हैं इसमें। फिर जो अपना पांचवा फैक्टर है वो है अरेंज एम्प्लॉयमेंट इन Canada. अगर आपके पास ऑलरेडी Canada में अरेंज एम्प्लॉयमेंट है, मतलब एम्प्लॉयमेंट लेटर है, तो उसके पॉइंट्स हैं और उसकी बात करेंगे आगे। तो आगे लास्ट जो फैक्टर है वो एडेप्टेबिलिटी पॉइंट्स हैं। तो इसमें देखा जाता है कि आपने Canada में पढ़ाई की, आपके स्पाउस के इंग्लिश का नंबर्स, अगर आपका कोई रिश्तेदार है Canada में तो उसके पॉइंट्स यहाँ पे मिलते हैं हमें। तो ख्याल रखिएगा हंड्रेड में से पॉइंट्स टोटल ये सिक्स फैक्टर का कैलकुलेशन होता है हंड्रेड, और उसमें से हमें सिक्सटी सेवन पॉइंट्स लाते हैं। और जो पांचवा है ये थोड़ा मुश्किल रहता है, और तो निन्यानवे परसेंट लोगों के पास अरेंज एम्प्लॉयमेंट नहीं होता, तो इसको मैं स्किप करूँगा। और अगर आपके पास एम्प्लॉयमेंट ऑलरेडी है तो आप ये पॉइंट ऐड कर सकते हैं। तो चलिए चलते हैं आगे, देखते हैं लैंग्वेज स्किल्स। और यहाँ मिलते हैं मैक्सिमम अट्ठाईस पॉइंट्स, जिसमें से चौबीस पॉइंट्स आपकी प्राइमरी लैंग्वेज के हैं और फोर पॉइंट्स सेकेंडरी के हैं। तो यहाँ पे देखिए बोलते हैं कि you can get up to twenty eight points for your language skills in English और फ्रेंच। और इनमें से इंग्लिश भी आपकी प्राइमरी लैंग्वेज हो सकती है और फ्रेंच भी हो सकती है। तो डिपेंडिंग अपॉन आप कौन सी लैंग्वेज का पहला एग्जाम देना चाहते हैं, मेरा मतलब है प्राइमरी लैंग्वेज किसको कंसीडर करते हैं, तो मोस्टली लोग इंग्लिश को ही करेंगे। एशियन कंट्रीज़ के सारे लोग ज़्यादातर इंग्लिश बोलते हैं। अगर आपके पास फ्रेंच है तो वो एडेड एडवांटेज है, बहुत बढ़िया आपके लिए। तो इसमें तो इसमें देखा जाता है राइटिंग, रीडिंग, लिसनिंग, स्पीकिंग, ये सारा कुछ इंग्लिश में आता है या फ्रेंच का जैसे भी है। और मैं यहाँ पे इंग्लिश का लेके चलूँगा एग्जाम्पल। तो ये बोलते हैं कि लैंग्वेज टेस्टिंग, यहाँ पे आपने एक अप्रूव्ड लैंग्वेज टेस्ट से आपको एग्ज़ाम लेना होता है। उसमें ही अगर आपने एग्ज़ाम नहीं लिया तो आपकी इंग्लिश कंसिडर नहीं करेंगे। तो आपको अप्रूव्ड लैंग्वेज टेस्ट से एग्ज़ाम देना है तो उसके पॉइंट्स कैलकुलेट हो जाएंगे। और अप्रूव्ड लैंग्वेज टेस्ट कौन से हैं मैं आपको बता देता हूँ। तो आप कौन कौन से एग्ज़ाम ले सकते हैं इंग्लिश के लिए और फ्रेंच के लिए, वो इस पेज में है। और ये भी Canada गवर्नमेंट का ऑफिशियल वेबसाइट है। तो इसमें लिखा C E L P I P, CELPIP, Canadian English Language Proficiency Index Program. और इसके सेंटर बहुत कम है इंडिया में, शायद एक ही सेंटर है चंडीगढ़ में।
तो काफ़ी लोग इसको अवॉइड करते हैं, मतलब मैंने तो कोई नहीं देखा जिसने अभी तक ये लिया है एग्ज़ाम। और अगर आपको ज़्यादा हेल्प चाहिए, फीडबैक चाहिए लोगों से, तो आपको आईएल्स का एग्ज़ाम देना चाहिए इंग्लिश के लिए। तो international English language testing system होता है ये, और इसको आपको तो इसमें आपको रीडिंग, राइटिंग, स्पीकिंग और लिसनिंग पे जज करते हैं और उसके हिसाब से आपको पॉइंट्स मिलते हैं। और अगर आपको फ्रेंच का एग्ज़ाम देना है तो आप टी एफ Canada ले सकते हैं, टी सी एफ Canada ले सकते हैं और इसके आपको एक्स्ट्रा पॉइंट मिल जाते हैं। तो चलिए इस पेज में आऊँगा मैं दोबारा, तो यहाँ पे देख लेते हैं आप क्या बोल रहे हैं। तो आपको मिनिमम लेवल चाहिए सी एल बी सेवन और N C L C seven. तो सी एल बी सेवन का क्या मतलब है यहाँ पे? तो सी एल बी होता है Canadian language benchmark for English और फ्रेंच के लिए एन सी एल सी है। तो आपको minimum C L B seven लाना ही लाना है। अगर आप सी एल बी सेवन से नीचे हैं तो आप कैनेडियन इमिग्रेशन के लिए क्वालिफाई नहीं कर सकते एक्सप्रेस एंट्री के through federal skilled worker program में। ट्रेड के लिए ये पॉइंट्स कम है। अगर तो स्किल ट्रेड की बात हम कहीं बाद में करेंगे, उसमें इलेक्ट्रिशियन, प्लम्बर और ये कैटेगरी आती है और उसके लिए पॉइंट्स थोड़े कम चाहिए होते हैं। तो ये पॉइंट कैसे कैलकुलेट करना है तो मैं भी आपको बताता हूँ। तो सी एल बी सेवन लाना है आपको। तो इसी पेज में जहाँ मैं पहले दिखा रहा था आपको, थोड़ा अगर आप नीचे स्क्रॉल करेंगे तो आपको आईएल्स का मिल जाएगा। मैं आईएल्स का एग्जाम्पल लूँगा क्योंकि लोग सबसे कॉमनली आईएल्स का एग्ज़ाम देते हैं। तो यहाँ पे लिखा है C L B level seven. तो C L B level seven के लिए आपको स्पीकिंग में सिक्स चाहिए, लिसनिंग में सिक्स टू सेवन चाहिए, reading six, writing six points पर एबिलिटी फोर। तो क्या है कि हर पॉइंट में आपको चार नंबर मिलेंगे अगर आपके छः छः नंबर है। तो आपको बेसिकली चाहिए छः six points in each, speaking, listening, reading, writing में आपको सब में छः लाने। तो मिनिमम अगर आपके आईएल्स में सिक्स आ रहे हैं तभी आपका सी एल बी सेवन बनेगा और आपको पॉइंट्स मिल सकते हैं। तो आपने जैसे देखा आईएल्स के हर सेक्शन में हमें छः पॉइंट्स, छः नंबर लाने हैं। तो आउट ऑफ नाइन होते हैं वो, तो छः में से अगर हम छः छः लाते हैं तो हर उसमें हमें मिलते हैं चार पॉइंट। ये रहा सॉरी, और ये सी एल बी नाइन का है। तो अगर आपके सी एल बी सेवन है तो मैं मिनिमम लेके चल रहा हूँ कि भाई सी एल बी सेवन तो आपका आ ही जाएगा क्योंकि वो मिनिमम रिक्वायरमेंट है। अगर below C L B seven तो यहाँ पे लिखा है not eligible to apply. तो भैया सी एल बी सेवन तो लाना ही लाना है। और ये कितने नंबर हो गए, फोर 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 फोर, तो फोर इंटू फोर होता है सिक्सटीन। तो आपको सिक्सटीन पॉइंट्स मिल जाते हैं अगर आपके सी एल बी सेवन हैं तो।
ठीक है। और तो Canada में सेकेंडरी लैंग्वेज है फ्रेंच, तो आपको फ्रेंच आती है और अपने एग्ज़ाम दे रखा है तो आपको फोर पॉइंट्स और मिल सकते हैं। प्लीज़ नोट करिएगा कि आपको एग्ज़ाम देना है तभी आप प्रूव कर सकते हैं कि आपको इंग्लिश या फ्रेंच आती है। तो मैं यहाँ पे मान के चलूँगा कि लोगों को फ्रेंच अभी नहीं आती और मैक्सिमम ट्वेंटी फोर पॉइंट्स थे, उसमें से हमको मिल गए सिक्सटीन पॉइंट्स। तो मैं अपने कैलकुलेटर में सिक्सटीन पॉइंट्स करता हूँ ऐड, तो आप भी ऐड कर लेना सिक्सटीन पॉइंट्स और मेरे साथ आप भी कैलकुलेट करते हुए चलिए, तो तभी मज़ा आएगा और आपको हेल्प भी मिलती रहेगी। तो अब बात करते हैं एजुकेशन एडुकेशन जो भी आप बोलना चाहें तो उसके मैक्सिमम ट्वेंटी फाइव पॉइंट्स हैं और ये डिपेंड करता है आपकी secondary education, post secondary education, but आपकी इवैल्यूएशन होनी चाहिए। बिना एजुकेशनल क्रेडेंशियल असेसमेंट के आपको ये पॉइंट नहीं मिलेंगे, आपके पास ई सी ए का सर्टिफिकेट होना चाहिए। पर अभी आप जैसे स्टार्ट कर रहे हैं तो अभी मैं मान के चल रहा हूँ आपने ई सी ए करवा लिया अपना, या आपको पता है कि भाई मेरे ई सी ए का रिजल्ट तो बैचलर चार साल के तीन साल का ये होना ही होना है। तो अभी हम मान के चलते हैं कि आपके पास ई सी ए का सर्टिफिकेट है और नहीं भी है तो कोई दिक्कत नहीं है, उसमें हम पॉइंट्स कैलकुलेट कर लेंगे। तो आपको रिपोर्ट कैसे रीड करनी है, क्योंकि ई सी ए का जो होता है ई सी ए की रिपोर्ट में लिखा रहता है एक लेवल, जैसे सेकेंडरी फोर इयर्स और सॉरी बैचलर्स फोर ईयर और डिप्लोमा टू इयर्स, तो उसके हिसाब को आपको रिपोर्ट रीड करनी पड़ती है अपनी और उसके हिसाब से आपको पॉइंट्स मिलते हैं। तो चलिए इस पेज में चलते हैं, how to read your report, और उसके हिसाब से हम ट्वेंटी फाइव पॉइंट्स में से हमें कितने पॉइंट्स मिलते हैं वो देखते हैं। तो इसे खोल लेते हैं न्यू टैब में। तो यह है educational credential assessment for express entry. तो क्या आपकी रिपोर्ट मीन करती है, आपको बेसिकली सर्टिफिकेट मिलता है। तो यहाँ पे सेलेक्ट करना है आपको federal skilled worker program factor points. तो जनरली मैं लेके चल रहा हूँ यहाँ पे कि आपके पास बैचलर डिग्री तो है ही है और आपके और आपके पास कोई और डिग्री है तो मास्टर्स है तो आप यहाँ पे फ़िल्टर कर सकते हो। और ये बेसिकली आपकी जो रिपोर्ट में होता है उसके हिसाब से हमें करना पड़ता है। तो मैं बैचलर्स डिग्री लेके चलता हूँ कि हमारे पास बैचलर डिग्री है भाई और सबके पॉइंट बराबर ही है यहाँ पे बैचलर्स के जनरली। तो मैं ट्वेंटी वन पॉइंट्स और ऐड कर लेता हूँ अपनी सिक्स सिलेक्शन फैक्टर के क्राइटेरिया में। तो मेरे पास बैचलर है, मैंने ट्वेंटी वन और ऐड कर लिए।
तो ये हो गई हमारी एजुकेशन की बात। अब बात करते हैं वर्क एक्सपीरियंस की। तो वर्क एक्सपीरियंस के फिफ्टीन पॉइंट्स हैं और वर्क एक्सपीरियंस आपका कौन कौन से काउंट होता है इसमें लिखा है Canada में या अब्रॉड, मानी अब्रॉड मीन्स आपकी नेटिव कंट्री में, और while you were studying, study में आपके अगर पार्ट टाइम कुछ जॉब किया है तो उसका है। वाइल बीइंग सेल्फ एम्प्लॉयड, तो सेल्फ एम्प्लॉयड जो लोग हैं उनका भी वर्क एक्सपीरियंस काउंट होता है, तो आपको ज़रूर चेक करना चाहिए। और इसमें लिखा भी है पार्ट टाइम के लिए fifteen hours per week for twenty four months at skill level type zero. तो चलिए इसकी बाद में बात करेंगे कभी। तो तो इसमें हम बस देख लेते हैं कि आपको वर्क एक्सपीरियंस के कितने पॉइंट मिल रहे हैं। तो ये है इसके लिस्ट। वन ईयर के मिलते हैं आपको नाइन पॉइंट्स, दो से तीन साल का एक्सपीरियंस है तो eleven points, four to five years thirteen point six और मोर ईयर्स तो फिफ्टीन पॉइंट्स। तो छः साल से ऊपर का एक्सपीरियंस है तो पंद्रह points. Please C R S से इसको कंपेयर मत करिए क्योंकि सी आर एस में थ्री इयर्स और मोर पे मैक्सिमम पॉइंट मिलते हैं। तो मैं लेके चलूँगा जनरली अगर आप अप्लाई कर रहे हैं बैचलर्स के पास तो आपके पास फोर टू फाइव इयर्स का एक्सपीरियंस होगा, तो थर्टीन पॉइंट्स लेके चलते हैं, तो प्लस थर्टीन कर लेते हैं, तो फिफ्टी पॉइंट्स अभी तक हमारे पास हो गए। तो अब आगे चलते हैं, देखते हैं एज के कितने पॉइंट्स हैं। तो मैक्सिमम इसमें ट्वेल्व पॉइंट्स मिलेंगे और ये है पॉइंट्स टेबल। तो अगर आपकी एज एटीन से थर्टी फाइव है, जो कि परफेक्ट टाइमिंग है अगर आपको Canada Immigration के लिए अप्लाई करना है, तो मैं मान के चल रहा हूँ कि आप इसी एज में फॉल करते हैं, क्योंकि मोस्ट ऑफ the people जो काम कर रहे हैं वो इसी बीच में डिसाइड कर लेते हैं कि भैया हमें Canada जाना है, इमिग्रेट करना है। और अगर आपकी उम्र इस thirty six, thirty seven, thirty eight या फोर्टी तक भी है तो आप अपने पॉइंट्स इस हिसाब से कैलकुलेट कर सकते हैं। तो मैं अभी लेके चल रहा हूँ कि टोटल पॉइंट्स मुझे बारह, क्योंकि आपकी एज है इसके बीच में, तो ट्वेल्व पॉइंट्स ऐड करेंगे यहाँ पे, तो सिक्सटी टू पॉइंट्स हो गए। अब पाँच पॉइंट सिर्फ बचे हैं हमारे पास, और अगर पाँच पॉइंट्स आ जाते हैं तो हम क्वालिफाई कर जाएंगे फेडरल स्किल्ड वर्कर के लिए। ये तो चलिए नीचे चलते हैं, और ये आता है सबसे कठिन, arrange employment in Canada, maximum ten points. तो भाई साफ साफ बता दूं, ये बहुत मुश्किल है करें Canada में एम्प्लॉयमेंट पहले से ही अपने होम टाउन होम कंट्री से अरेंज करना। और अगर आपको कोई कंसल्टेंट या कोई भी मेल आती है कि हम आपके लिए एम्प्लॉयमेंट अरेंज करा देंगे और पैसे मांगते हैं, तो बिल्कुल पैसे मत दो, कहना पहले हमारा एम्प्लॉयमेंट अरेंज करवाओ, हम जाएंगे तब पैसे देंगे। तो पैसे देने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि जो एम्प्लॉयर होता है वही सब कुछ करवाता है, तो आपको कोई पैसे मत देना। और उसके लिए आपको सबसे बड़ी बात है, दो सिचुएशन होती हैं, एक जगह आपको लेबर मार्केट का असेसमेंट चाहिए होता है और किसी में नहीं चाहिए होता है। तो मैक्सिमम स्किल्ड वर्कर के जो जॉब होते हैं वो लेबर मार्केट असेसमेंट उसमें चाहिए ही होता है, तो वो बहुत ज़रूरी है। जहाँ पे लिखा है देखो labour market impact assessment L M I A, तो ये बहुत ज़रूरी है। ये एम्प्लॉयर आपकी गवर्नमेंट ऑफ Canada से लेता है आपके बिहाफ में, और तभी आप Canada आ सकते हैं। तो ये पॉइंट्स मैं ज़ीरो लेके चलूँगा। तो तो बात करते हैं एडेप्टेबिलिटी की। इसके मैक्सिमम टेन पॉइंट्स हैं और इसमें काफ़ी चीज़ें हैं जो आप देख सकते हैं। तो अगर आपके स्पाउस ने भी लैंग्वेज टेस्ट दिया है, like your wife your husband, तो आपको, और उनका सी एल बी फोर है तो आपको पाँच पॉइंट मिलते हैं। तो मोस्ट कॉमन होता है कि अगर आप Canada इमिग्रेट कर रहे हैं तो अपने पार्टनर के संग करेंगे, तो ये इसके फाइव पॉइंट्स मैं लूँगा अभी। और और देख लेते हैं आगे क्या क्या है। तो your past studies in Canada, अगर आप ऑलरेडी Canada में स्टूडेंट हैं, पढ़ाई कर रही हैं, करी है पहले या कर रहे हैं, तो फ्यूचर में प्लान करते हैं, तो आपको इसके भी पाँच पॉइंट मिलते हैं। और your spouse और partners past studies in Canada, even अगर आपकी वाइफ हस्बैंड या आपके पार्टनर ने Canada में पढ़ाई करी है उसके नंबर भी मिलते हैं आपको पाँच। Your past work in Canada, अगर आपने one year full time Canada में काम किया है तो उसके टेन पॉइंट्स हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो काफ़ी लोग होते हैं जो असाइनमेंट में Canada जाते हैं और फिर वापस आ जाते हैं, तो उनके लिए बेनिफिट है इसका। और ये है your spouse और common law partners past work in Canada, तो आपका Canada में काम और आपके पार्टनर का काम, उसके पाँच नंबर है और आपके काम के दस नंबर है। फिर अरेंज एम्प्लॉयमेंट तो ऊपर, और ये ऊपर तो आपके दस मिल रहे, तो अगर आप यहाँ भी कर रहे हैं और यहाँ पे भी आपका फैक्टर है तो पाँच और मिल जाएंगे, तो दस प्लस पाँच पंद्रह मिल सकते हैं। बट इसको तो मैं कंसिडर नहीं करूँगा क्योंकि लोगों के पास नहीं होता। फिर आता है सबसे इम्पॉर्टेंट रिलेटिव्स इन Canada. तो बहुत लोगों के रिलेटिव्स Canada में होते हैं, उसके आपको पाँच पॉइंट मिलते हैं। जनरली ये रिलेटिव्स कौन कौन से हो सकते हैं, पेरेंट हो सकते हैं, ग्रैंड पेरेंट्स हो सकते हैं, child, grand child, your और your spouse sibling, your spouse aunt और uncle by blood marriage, your your spouse niece और नेफ्यू। तो एक बात सोचने की है यहाँ पे, तो आपको ये पाँच पॉइंट मिल जाते हैं स्पाउस, आंट और अंकल के, बट जब हम सी आर एस कैलकुलेट करते हैं तो नहीं मिलते, उसमें सिर्फ सिबलिंग के पॉइंट मिलते हैं, आपके सगे भाई बहन के ही पॉइंट मिलते हैं। तो बट अच्छा है कि आपको यहाँ उसके पाँच पॉइंट मिल रहे हैं। तो इनमें से आपको मैं सिर्फ एक पाँच पॉइंट लेके चल रहा हूँ कि आपकी पार्टनर ने इंग्लिश का एग्ज़ाम दिया हुआ है या फ्रेंच का एग्ज़ाम दिया है, और अगर आपको तो अगर आप लेना चाहें तो ये भी ले सकते हैं। तो मैं सिर्फ पाँच पॉइंट इसके ऐड कर रहा हूँ इसमें, और हमारा स्कोर हो गया है Sixty seven points ये तो हमें मिल गए हंड्रेड में से सिक्सटी सेवन पॉइंट्स। कॉन्ग्रेचुलेशन, आपने भी शायद सिक्सटी सेवन स्कोर कर लिया होगा। तो यही सब था, ये पहला स्टेप है Canada जर्नी स्टार्ट करने का एज ए स्किल्ड वर्कर। तो इन सिक्स सिलेक्शन फैक्टर्स को कभी मत भूलिएगा। सी आर एस कैलकुलेट करने से पहले आपको ये पॉइंट कैलकुलेट करने हैं कि आपको हंड्रेड में सिक्सटी सेवन पॉइंट्स आ रहे हैं कि नहीं। तो अगर आपके सिक्सटी सेवन पॉइंट्स नहीं आ रहे हैं तो प्लीज़ अपनी इम्प्रूवमेंट में काम करिए। आप इंग्लिश लैंग्वेज इंप्रूव कर सकते हैं, डिप्लोमा का डिग्री बना सकते हैं, मतलब पढ़ाई करके आप अलग अलग सर्टिफिकेशन, सर्टिफिकेट मेरा मतलब है मतलब जो वैलिड होते हैं, अगर ई सी ए ने आपका सर्टिफिकेट मान लिया तो ही आपको पॉइंट मिलेंगे। और ये अपने I T वाले सर्टिफिकेशन नहीं है कि आपने कोई छः महीने दो महीने का सर्टिफिकेशन करके सर्टिफिकेशन मिल गया, वो इसमें काउंट नहीं होता है और ये तो बहुत ही मुश्किल है। तो अगर आपके हंड्रेड में सिक्सटी सेवन पॉइंट्स नहीं आए तो प्लीज़ डिसहार्टन मत होइए, थोड़ा इम्प्रूव करिए अपनी चीज़ें और जहां आप कर सकते हैं। और मोस्ट कॉमन जो इम्प्रूव चीज़ें हो सकती हैं वो आपकी लैंग्वेज स्किल्स हैं और आपकी एजुकेशन है, तो ये दो चीज़ें हो सकती हैं। तो मैं आशा करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपके कोई भी डाउट्स हैं इस वीडियो को लेके, अगर आपके पॉइंट्स से लेके, तो प्लीज़ मुझे बताइए अपनी कमेंट्स में। और इसके आगे हम देखेंगे कि आपका सी आर एस पॉइंट्स कैसे कैलकुलेट करते हैं, जिसके लिए कंसल्टेंट पाँच से छः हज़ार रुपये ईजिली चार्ज कर लेते हैं। तो मिस मत करिएगा, प्लीज़ सब्सक्राइब करिए और अगले वीडियो का वेट करिए। Thank you, take care.